नमस्कार दोस्तों, आईओसी ने Bonus Shares अनाउंस किए हैं वन is to to की रेशो से और कंपनी के स्टॉक की एक्स बोनस डेट है थर्टीएथ जून 2022 और अगर किसी इन्वेस्टर ने 30 जून से पहले 100 शेयर्स में इन्वेस्टमेंट की है कंपनी के तो उसके पास बन जाएंगे 150 शेयर्स। तो चलिए सबसे पहले आईओसी के कुछ फंडामेंटल्स देख लेते हैं। कंपनी के जो करंट मार्केट कैपिटलाइजेशन है वो है 1 लाख करोड़ के आसपास। स्टॉक की पी है 3.91 की। कंपनी की बुक वैल्यू है स्टॉक की 142 रुपीस, मतलब ये अपनी प्रेजेंट में ये अपनी बुक वैल्यू से काफी नीचे ट्रेड कर रहा है। कंपनी की dividend यील्ड भी है, यहाँ पर आप देख सकते हो 7.68% की dividend यील्ड है और बाकी सारे नंबर्स भी आप देख सकते हो, जहां यहाँ पर प्रमोटर्स होल्डिंग है 51.5% की। कंपनी के पास रिजर्व्स हैं 1,24,000 करोड़ के आसपास। डेट है 1,32,000 करोड़ के आसपास। पिछले 5 साल की कंपनी की सेल है 10.6% की और पिछले अगर हम 5 ईयर आरओसीई देखें 14.4% का है, आरओई है पिछले 5 साल का 16.4% का और प्राइस टू बुक वैल्यू बनती है केवल 0.73 की। तो यहाँ पर कंपनी के फंडामेंटल्स काफी स्ट्रांग हैं। चलिए कुछ नंबर्स को हम यहाँ पर बार चार्ट की हेल्प से इलेबोरेट करते हैं। तो सबसे पहले ये है आईओसी का पिछले 5 साल का रेवेन्यू और प्रॉफिट का बार चार्ट। तो यहाँ पर आप देख सकते हो 2018 से लेकर 2022 तक कंपनी का रेवेन्यू और नेट प्रॉफिट किस तरह से ग्रो कर रहा है। और नेक्स्ट चार्ट में आईओसी का 5 ईयर आरओई और आरओसीई, रिटर्न ऑन इक्विटी और रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड का बार चार्ट आप यहां पर देख सकते हो। कंपनी का आरओई लगभग 18 टू 19% के बीच में वेरी कर रहा है पिछले 5 साल में और आरओसीई अबव 15% का यहाँ पर देखने को मिल जाएगा नीचे चार्ट में। तो आप इनको कंपेयर कर सकते हो पिछले 5 साल में। और अगर हम आईओसी की शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो यहाँ पर क्योंकि ये पीएसयू है और 51.5% जो शेयर होल्डिंग है गवर्नमेंट के पास है, 8.36% यहाँ पर एफआईआई के पास है, फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स के पास है, 11.43% डीआईआई के पास है, डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर और 28.71% यहाँ पर पब्लिक के पास है। और ये है आईओसी का पिछले लगभग 20 साल का स्टॉक प्राइस चार्ट। तो यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हो कंपनी के स्टॉक ने अपने इन्वेस्टर्स के लिए कोई खास वेल्थ क्रिएशन नहीं करी है। पर अगर हम पिछले 20 साल के कंपनी के डिविडेंड्स की बात करें तो इस स्टॉक ने अपने शेयर होल्डर्स को भारी भरकम डिविडेंड्स दिए हैं पिछले काफी।
और इस कंपनी की dividend यील्ड काफ़ी अच्छी है, जैसा कि हमने देखा। तो ये स्टॉक वेल्थ क्रिएशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बिल्कुल अच्छा नहीं है, पर अगर आपको रेगुलर इनकम की ज़रूरत है, डिविडेंड्स की ज़रूरत है, तो आप इस स्टॉक में इन्वेस्ट कर सकते हो और ये dividend के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही अच्छा स्टॉक है। दोस्तों, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें और अपनी इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आपने अभी नहीं किया है तो। धन्यवाद। जय हिंद।